एक जंगल में दो सांप रहते थे। एक अच्छा सांप था और एक बुरा सांप था। एक दिन अच्छे सांप ने बुरे सांप से कहा।
यार, मैंने सुना है जंगल के उस पार एक बुजुर्ग रहते हैं। मेरा दिल करता है कि मैं उनसे मिलने जाऊं। चलो हम दोनों मिलने चलते हैं।
बुरा सांप बोला।
ना बाबा ना, मेरे पास इतना फजूल टाइम नहीं है, तुम ही जाओ।
अच्छे सांप ने कहा, ठीक है, चलो मैं चलता हूँ, फिर मिलेंगे। अच्छा सांप चलता जा रहा था कि रास्ते में उसे किसी की आवाज़ आई।
बेटा हमारी बात सुनो, प्यारे बेटे हमारी बात सुनो।
वो एक बूढ़ा नाग और नागन थे जो उसे बुला रहे थे। अच्छा सांप उनकी बात सुनकर उनके पास चला आया। बूढ़े नाग ने कहा।
बेटा, हमें प्यास लगी है, हम बूढ़े हो चुके हैं, तुम मेहरबानी करके हमें पानी ला दोगे?
अच्छे सांप ने कहा, क्यों नहीं, और वो ले उनका बर्तन लेकर चल दिया। अच्छा सांप बर्तन लेकर पानी लेने चल दिया और पानी लाकर बूढ़े नाग नागन को दे दिया।
बेटा, तुम्हारा शुक्रिया, तुम बहुत अच्छे सांप हो, अल्लाह तुम्हारा हामी नासर हो।
अच्छा सांप थोड़ा आगे चला तो उसे एक बूढ़ी नागन ने आवाज़ दी।
बेटा मेरी बात सुनो, मेरा घर टूट गया है बहुत ज़्यादा आंधी की वजह से, क्या तुम मेरा घर बना दोगे?
अच्छे सांप ने कहा, क्यों नहीं माँ जी, मैं ज़रूर आपका घर बना दूँगा। वो उसने बूढ़ी नागन का घर बना दिया और बोला।
हाँ जी, अब मैं चलता हूँ, आपका घर बन चुका है।
अच्छा नाग वहाँ से आगे चल दिया। चलते चलते उसे अचानक दूर से देखा तो एक बुज़ुर्ग नज़र आए। वो उनकी तरफ जाने लगा कि हाँ, यही बुज़ुर्ग हैं शायद। वो उनके पास चला गया। बुज़ुर्ग उसे देखकर बहुत खुश हुए।
बेटा, मैं तुम्हें देखकर बहुत खुश हुआ हूँ। तुम जाओ और मेरे घर के लिए थोड़े से फूल ले आओ, इधर पास ही दरख्त।
अच्छा नाग फूल ले आया। बाबा जी बहुत खुश थे। रात हो गई तो बुज़ुर्ग आदमी ने कहा कि बेटा, मैं बहुत थक चुका हूँ, क्या तुम मेरे पाँव दबा लोगे? तो अच्छा नाग उनके पाँव दबाने लगा। पूरी रात उसने बाबा जी के पाँव दबाए। सुबह होते ही अच्छे नाग ने कहा।
ठीक है बाबा जी, अब मैं चलता हूँ, मुझे इजाज़त दीजिए।
ठीक है बेटा, अब तुम जाओ और ये लो तुम्हारा इनाम, तुमने सारी रात मेरी बहुत खिदमत की है।
अच्छे सांप ने बाबा जी का शुक्रिया अदा किया और आगे चल गया। आगे चलते उसे उसी बूढ़ी नागन ने पुकारा।
बेटा इधर आओ, तुम्हारी रहमदिली के सबब मैंने तुम्हारे लिए ये इनाम रखा है, ये नागमणि ले जाओ।
अच्छा सांप नागमणि लेकर और हीरा लेकर आगे बढ़ रहा था कि उसे उसी बूढ़े नाग नागिन ने पुकारा।
बेटा इधर आओ, हमारी बात सुनो, हमने तुम्हारी रहमदिली की वजह से तुम्हारे लिए ये नागमणि इनाम रखी है, ये भी लेकर जाओ।
अच्छा सांप बुजुर्ग का दिया हुआ हीरा और दो नागमणियाँ लेकर जब बुरे सांप के पास पहुंचा तो वो तो उसे देख के जल गया। कहने लगा, इतने तोहफे लेकर आ गए तुम, ठीक है कल मैं भी जाऊंगा और इससे ज़्यादा तोहफे लेकर आऊँगा। बुरा सांप चल दिया। रास्ते में उसे वही बूढ़े नाग नागन नजर आए।
बेटा हमारी बात सुनो, इधर आओ, हम बूढ़े हो चुके हैं, पानी नहीं ला सकते, हमें पानी तो ला दो, इधर नज़दीक ही एक तालाब है। और जी मैं आपको फारग नज़र आता हूँ, आपको पता नहीं मैं जा रहा हूँ कहीं काम से, अपना काम खुद ही कीजिए, मैं तो जा रहा हूँ।
थोड़ा आगे गया तो बूढ़ी नागन ने पुकारा।
क्या है बुढ़िया, क्यों चला रही हो, इतनी दूर दूर से मुझे क्यों आवाज़ें दे रही हो?
बेटा, आंधी की वजह से मेरा घर टूट गया है, मुझे मेरा घर बना दो।
मैं आपको फारग नज़र आता हूँ, मैं कहीं काम से जा रहा हूँ, बुढ़िया अपना काम खुद करो।
थोड़ा आगे गया तो वो बुजुर्ग खड़े थे। बुजुर्ग से जाकर सलाम किया।
बाबा जी मैं आपको बहुत दूर से मिलने आया हूँ, मुझे आपसे मिलने का बहुत शौक था। ठीक है बेटा, बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर, जाओ मुझे जाकर मेरे घर के लिए फूल ला दो। बाबा जी आप खुद ही लगा लें, मैं बहुत दूर से चलकर आया हूँ।
बाबा जी खुद ही घर के लिए फूल ले आए। ऐसे में शाम हो गई और बाबा जी ने कहा, बेटा मैं बहुत थक गया हूँ।
जी मैं बहुत दूर से आया हूँ और मैं थक चुका हूँ, आप भी आराम करें और मुझे भी आराम करने दें। मैं आप ठीक है बेटा, आराम करो, कोई बात नहीं।
हम दोनों।
दोनों सो गए और सुबह उठे तो नाग ने बुजुर्ग आदमी को उठाया।
बाबा जी अब मैं घर चलता हूँ। ठीक है बेटा, तुम जाओ। बाबा जी मेरा एक दोस्त आया था, उसे आपने इतना इनाम दिया था, मुझे तो कुछ नहीं दिया। बेटा वो बहुत अच्छा इंसान था, उसने मेरी बहुत खिदमत की, तुम जा सकते हो।
बुरा नाग बूढ़े आदमी को बुरा भला कहते हुए चलने लगा और बूढ़ा आदमी उसे देख रहा था कि सब इंसान अच्छे नहीं होते, इसी तरह सब।